के अंदर क्या चीज़ डाल रहे हो। बॉडी के अंदर आपको सिर्फ हेल्दी फूड खाना है। अब बात करोगे भाई हेल्दी फूड किस तरीके से होता है, आपको प्लेन फूड खाना है, आपको बोरिंग फूड खाना है। So hello, welcome back to my channel people. मेरा नाम है Shikhar Chaudhary and I am founder of the Shikhshit Talks and the Educations. So basically हम इस चैनल के ऊपर सिर्फ प्रोडक्टिविटी के ऊपर बात करते हैं, हम सिर्फ Mindset के ऊपर बात करते हैं, हम सिर्फ एक सक्सेस के ऊपर बात करते हैं कि आप अपने आप को, अपने Mindset को अगर तुम्हारे यहाँ पर है तो यहाँ से आप ऊपर किस तरीके से लेके जा सकते हो, अपने आप की प्रोडक्टिविटी इंक्रीज कैसे कर सकते हो। क्योंकि अगर तुम्हारी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज नहीं होगी तो तुम अपना टाइम को सही से यूटिलाइज नहीं कर पाओगे, और अगर टाइम को सही से यूटिलाइज नहीं कर पाओगे तब तुम टाइम वेस्ट करोगे, टाइम वेस्ट करोगे तो फिर बाद में रिग्रेट करोगे, रिग्रेट करोगे तो फिर तुम फेल हो जाओगे लाइफ में, जो हम नहीं चाहते हैं कि तुम फेल हो। और इसमें सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ आती है वो होता है आपका मन। आप अपने मन के हिसाब से चलते हो। यस you right, आप अपने मन के हिसाब से चलते हो, आप अपनी फीलिंग्स के हिसाब से चलते हो कि आपका मन करा उठ गए, मन करा सो गए, मन करा खाना खा लिया, मन करा पढ़ लिया, वो भी सिर्फ पंद्रह बीस मिनट, एक घंटा। और तुमको इन सब चीज़ें करने से ऐसा लगता है कि तुमको सक्सेस मिल जाएगी। दो तीन घंटे पढ़ते हो, लगता है कि एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगा। एक दो घंटे काम करते हो, लगता है कि तुम्हें स्टार्टअप पे काम हो जाएगा, पर ऐसा नहीं होता है। तुमको एक डिसिप्लिन के अंदर आना पड़ेगा, तुमको अपना Mindset को इंक्रीज करना पड़ेगा, टाइम मैनेजमेंट सही से करना पड़ेगा, कंसिस्टेंट एफर्ट्स डालने पड़ेंगे, फोकस होना पड़ेगा। और ये सब चीज़ें तुम तभी तक नहीं कर सकते हो जब तक, जब तक क्या, जब तक तुम्हारी फीलिंग्स तुम्हारे कंट्रोल के अंदर नहीं हो। सो आज के इस लेक्चर के अंदर हम यही सब चीज़ें सीखेंगे कि अपनी फीलिंग्स को किस तरीके से कंट्रोल करें और उसका क्या नेगेटिव इम्पैक्ट होता है। और उसके बेसिक्स सीखेंगे, इसके डेप्थ के अंदर जाएंगे कि आखिर ये फीलिंग्स है क्या, तुम क्यों करते हो ये सब चीज़ें, राइट। और ये हमारा एक प्रॉपर लेक्चर होने वाला है, ठीक है। तो बैठे रहो, और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं तो सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि तुम्हारे ही फायदे की बात है। Got it? Now, when your feelings are stronger than your actions, जब तुम्हारी फीलिंग्स ज़्यादा स्ट्रांग होती हैं तुम्हारे एक्शंस तुम्हारे वीक हो जाते हैं। क्योंकि देखो ये चीज़ तुम्हें समझनी है, अगर तुम्हारी फीलिंग्स ऊपर जाएंगी, अगर तुम्हारी फीलिंग्स ऊपर जाएंगी तो तुम्हारा जो फोकस है वो तुम्हारा ऑलरेडी डाउन जाने वाला है, ऑलरेडी डाउन जाने वाला है। अगर तुमको ऐसा लग रहा है, अगर तुम अपने मन के हिसाब से चलते हो ना, तब तुम आगे नहीं बढ़ पाओगे। तुम हमेशा तुम्हारा सिर्फ एक ही दिमाग में तुम्हारी एक चीज़ रहेगी कि यार सिर्फ मन के हिसाब से चलते हैं भाई, मन कर रहा है पढ़ लेते हैं, मन कर रहा है ये कर लेते हैं, मन कर रहा है वो कर लेते हैं। पर जो भी इंसान आज तक अपने मन के हिसाब से चला है ना, जो भी इंसान आज तक अपने मन के हिसाब से चला है, वो कभी भी लाइफ के अंदर सक्सेसफुल नहीं हुआ है। अब ऐसा क्यों होता है? क्योंकि पहला पॉइंट इसके अंदर देखते हैं that you are controlled by your senses. Yes you are right, तुम अपने सेंसेस के अंदर कंट्रोल के अंदर हो, तुम्हारे सेंसेस तुम्हारे कंट्रोल के अंदर नहीं है। और वो तुम्हारे सेंसेस तुम्हारे कंट्रोल के अंदर इसलिए नहीं है क्योंकि तुमको ये नहीं पता ही कंट्रोल में किस तरीके से रखते हैं। और सेंसेस क्यों नहीं है कंट्रोल? क्योंकि तुम यार उल्टे सीधे गाने सुनते हो, तुम सॉन्ग सुनते हो, तुम कुछ भी अपने दिमाग में डालते हो in the form of movies, in the form of web series. तुम जि-, जैसी चीज़ें अपने ब्रेन के अंदर डालोगे वैसे ही तुम्हारे लाइफ के एक्शंस हो जाएंगे।
तो सबसे पहले अपने सेंसेस को कंट्रोल के अंदर लेके आओ। और दूसरी चीज़ that you waste your time in useless feelings. तुम अपना जो वक्त है वो यूजलेस फीलिंग्स के अंदर वेस्ट करते हो। कैसे? तुमने भाई हेडफोन के अंदर तुमने गाने लगा लिए, तुम सुन रहे हो, तुम फील कर रहे हो, तुम इमेजिनेशन में जा रहे हो कि यार वो गर्लफ्रेंड मेरी कैसी थी या मैं उसको कैसे पटाऊंगा, ये करूँगा, कैसे करूँगा। तुम एक सिर्फ एक डिल्यूजन वर्ल्ड के अंदर चले जाते हो, राइट? तो तुमको इससे बाहर आना है। सेकंड चीज़ होती है you have no control on your senses, कि तुम्हारा कंट्रोल नहीं है तुम्हारे सेंसेस पे। तुम्हारा कंट्रोल इसलिए नहीं है क्योंकि अब तुम एक ऑटोमेशन मोड पे चले गए हो। अब तुम एक ऑटोमेशन मोड पे चले गए हो। ऑटोमेशन मोड पे इंसान कैसे जाता है? जब तुम बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी गलत चीज़ें तुम बहुत टाइम से करते आ रहे होते हो। अब फॉर एग्जांपल तुमने बचपन से एक हैबिट बना रखी है कि यार तुमने सुबह उठना है और तुमने मोबाइल पकड़ लेना है, मोबाइल में फिर आपको रील्स स्क्रॉल करते चले जाना है। तो ये तुम्हारी एक ऑटोमेशन पे हैबिट में आ जाता है। तुम सुबह उठते हो, तुम्हारा हाथ अपने आप तुम्हारे फ़ोन पे चला जाता है और फिर तुम उसको स्क्रॉल करते रहते हो, स्क्रॉल करते रहते हो। तो एक ऑटोमेशन होता है। और जब स्क्रॉल करते करते एकदम से कोई इमोशनल गाना आ जाएगा और फिर इमोशनल गाने के साथ तुम उसके अंदर बह जाओगे। जो तुम्हारे जो दिन की शुरुआत होती है वो ही तुम्हारे एक नेगेटिव तरीके से हुई है। और जब नेगेटिव तरीके से हुई है तो भाई तुम्हारा जो दिन ऐसे जाने के बजाय वो ऐसे चला जाएगा और तुम्हारी लाइफ भी जो ऐसे जा सकती थी वो तुम्हारी इस तरीके से तुम्हारी लाइफ चली जाएगी, जो फिर तुम्हारे लिए भाई बहुत सैड चीज़ होने वाली है। तो तुमको इस तरीके से नहीं करना है। नाउ अब इसमें एक चीज़ देखते हैं that feelings is equals to actions. ये आपने चीज़ समझी नहीं होगी, आपको आज ये चीज़ समझाते हैं कि आपकी जिस तरह की फीलिंग्स होने वाली हैं आपकी उसी तरीके के आपके एक्शंस होंगे। अगर आपको फीलिंग आपको सैड आ रही है तो आपके जो एक्शंस हैं वो भी सैड होंगे। अगर आपको फीलिंग हैप्पी आ रही है तो आपकी जो एक्शंस हैं वो भी आपके हैप्पी एक्शंस होंगे। और अगर आपको फीलिंग्स एनर्जेटिक आ रही है तो वो भी आपके एक्शंस भी आपके एनर्जेटिक होने वाले हैं, राइट? तो अब ये आपको डिसाइड करना है कि आपको सैड फीलिंग चाहिए, आपको हैप्पी फीलिंग चाहिए, आपको एनर्जेटिक फीलिंग चाहिए, ठीक है? क्योंकि देखो अब आप देखो कि यार अगर आप सुबह उठे, सुबह उठते ही आपके अंदर एकदम से एनर्जेटिक फीलिंग आ रही है आपको, तो आप उस एनर्जी को आप सही जगह पर आप चैनलाइज कर सकते हो। आप उस एस एनर्जी को सही जगह पर चैनलाइज कर सकते हो। चैनलाइज मतलब कि ये आपकी एनर्जी है, ठीक है? अब आप इस एनर्जी को या तो आप वेस्ट करो या आप इन्वेस्ट करो, राइट? इन्वेस्ट किस तरीके से करोगे कि अगर आपकी एनर्जेटिक फीलिंग आ रही है तब आपके पास एक कंट्रोल रहेगा कि यार इसको मुझे कहाँ पर लेके जाना है, इसको मुझे स्टडी पे लेके जाना है, इसको मुझे स्पोर्ट्स में लेके जाना है, इसको मुझे फिटनेस पे लेके जाना है, राइट? तो आपको हमेशा एनर्जेटिक फील करना है। अब आप एनर्जेटिक किस तरीके से फील कर सकते हो? अपनी सुबह की शुरुआत जब तुम एक्सरसाइज से करोगे, जब तुम एक अच्छे थॉट्स अपने ब्रेन के अंदर डालोगे, ठीक है? तुम एक चीज़ समझनी है, आपको फीलिंग्स अगर आपको स्ट्रॉन्ग फीलिंग लेके आनी है, अगर आपको स्ट्रॉन्ग फीलिंग लेके आनी है तो आपको स्ट्रॉन्ग थॉट्स अपने ब्रेन में डालने पड़ेंगे। स्ट्रॉन्ग आपको अपने थॉट्स ब्रेन में डालने पड़ेंगे। और स्ट्रॉन्ग थॉट्स किस तरीके से आएंगे? Through strong music.
Through strong songs. अगर आपको सॉन्ग्स ही सुनना है तो आप मोटिवेटेड सॉन्ग सुनो, आप Motivational सॉन्ग सुनो, राइट? आप भक्ति के सॉन्ग्स सुनो, आप भक्ति के गीत सुनो। जब ये सारी चीज़ें, पॉजिटिव चीज़ें आपके ब्रेन के अंदर जाएंगी तो वैसे ही आपकी स्ट्रॉन्ग फीलिंग आएंगी और जिस तरीके की आपकी फीलिंग्स होंगी उस तरीके से आपके एक्शंस होने वाले हैं। तो अपनी फीलिंग्स पे बहुत ज़्यादा ध्यान रखना। और इसमें एक चीज़ और आपको देखनी है, आपकी डाइट। ये श्योर डाइट, आपकी डाइट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। अगर आप जंक खा रहे हो, अगर आप जंक फूड खा रहे हो तो जो आपकी फीलिंग्स होने वाली हैं वो भी आपकी जंक फीलिंग होगी, और अगर आपकी जंक फीलिंग होगी तो आपके एक्शंस भी कैसे होने वाले हैं? समझदार हो, एक्शंस भी तुम्हारे जंक होने वाले हैं। और अगर आपके एक्शंस जंक होंगे तो आपकी at the end of the day जो तुम्हारी लाइफ होगी वो भी तुम्हारी जंक लाइफ होने वाली है। और I don't want कि तुम्हारी लाइफ जंक हो, I want कि तुम्हारी लाइफ एक सक्सेसफुल लाइफ हो। समझ रहे हो? तो अपनी फीलिंग्स पे कंट्रोल रखो। अगर फीलिंग्स पे कंट्रोल नहीं रखोगे तो फिर वक्त तुम्हारा हाथ से छूट जाएगा, और वक्त जब तुम्हारा हाथ से छूट जाएगा फिर उसके बाद क्या होगा? उसके बाद तुम्हारी ज़िंदगी तुम्हारे हाथ से छूट जाएगी, और जब ज़िंदगी तुम्हारे हाथ से छूट जाएगी फिर सिर्फ तुम्हारे पास रिग्रेट्स ही रहने वाले हैं, सिर्फ रिग्रेट रहेंगे और कुछ भी नहीं रहने वाला है। नाउ अब इसका सोल्यूशन क्या है? आप कहोगे भैया आपने प्रॉब्लम तो बता दी, अब आप इसका सोल्यूशन बताओ। आता है how to attain stoic mode. अब स्टोइक मोड क्या होता है? What is stoic mode? Stoic mode एक बहुत ही ज़्यादा पावरफुल मोड होता है। स्टोइक मोड एक बहुत ही ज़्यादा पावरफुल मोड होता है। इसमें क्या होता है, आपकी जो फीलिंग्स हैं वो आपके कंट्रोल के अंदर रहती हैं, तो आपके कंट्रोल के अंदर रहती हैं। जब आपको हैप्पी फील करना है तब आप अपने अकॉर्डिंगली हैप्पी फील कर पाओ, और जब आपको स्ट्रांग फील करना है तब आप अपने अकॉर्डिंगली स्ट्रांग फील कर पाओ। बेसिकली तुम्हारा जो सारा इमोशनल कंट्रोल है वो तुम्हारे हाथ में रहेगा। इमोशनल कंट्रोल तुम्हारे हाथ में किस तरीके से रहेगा? इमोशनल कंट्रोल तुम्हारे हाथ में रहेगा तुम्हारे एक्शंस के कंट्रोल से। अगर तुम्हारी चॉइसेस, तुम वाइज चॉइसेस ले रहे हो, तुम समझदार चॉइसेस ले रहे हो, तब तुम्हारी एक्शंस भी तुम्हारे कंट्रोल के अंदर रहेंगे। अब वाइज चॉइसेस क्या होती हैं? सबसे पहले देखो, स्टोइक मोड के अंदर जाने का ना सबसे एक इंपॉर्टेंट चीज़ होता है कि प्लान। आपको अपनी लाइफ का एक प्लान बनाना है। अब जब भी डेली उठो, जब भी डेली उठो, आपको बहुत ही छोटी से छोटी चीज़ सब कुछ आपको प्लान करनी है। आपको पूरी टू do list बनानी है कि आपको कब खाना खाना है, आपको कब एक्सरसाइज करने जाना है, आपको कब पढ़ाई करनी है, कब आपको मोबाइल देखना है, कब आपको इंस्टाग्राम चलाना है। आपको ये सब चीज़ें पता होनी चाहिए। इन सब चीज़ों का आपके पास वक्त लिखा होना चाहिए। अगर वक्त नहीं लिखा हुआ है आपके पास तब आप स्टोइक मोड के अंदर नहीं जा सकते हो, राइट। नेक्स्ट चीज़ आती है कि एक्सरसाइज।
आपको डेली एटलीस्ट एक्सरसाइज करनी है फोर्टी फाइव मिनट्स, क्योंकि जब आप एक्सरसाइज करते हो ना तब आपके बॉडी के जो हार्मोन्स होते हैं, बॉडी के हार्मोन्स आपके स्टेबल रहते हैं। और अगर आपके बॉडी के हार्मोन्स आपके स्टेबल रहेंगे तब क्या होगा, आपकी जो फीलिंग्स हैं वो भी स्टेबल रहेंगी। और अगर आपकी फीलिंग्स स्टेबल रहेंगी तो जैसे मैंने पहले बताया कि आपके एक्शंस भी आपके स्टेबल रहेंगे। तो आपको एक्सरसाइज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। डेली सिर्फ चालीस से पैंतालीस मिनट आपको सिर्फ एक्सरसाइज करना है, राइट। उसके बाद आता है आपका इनपुट। उसके बाद क्या आता है आपके यार इनपुट। What is input? कि आप अपने ब्रेन के अंदर कौन सी चीज़ें डाल रहे हो, अपने ब्रेन के अंदर एंड आप अपने बॉडी के अंदर क्या चीज़ डाल रहे हो। बॉडी के अंदर आपको सिर्फ हेल्दी फूड खाना है। अब बात करोगे भाई हेल्दी फूड किस तरीके से होता है, आपको प्लेन फूड खाना है, आपको बोरिंग फूड खाना है, खिचड़ी खानी है, मतलब बेसिकली जितना बोरिंग फूड हो सकता है ना उतना बोरिंग फूड खाओ, क्योंकि जब तुम बोरिंग फूड खाओगे तब तुम्हारी बॉडी के जो केमिकल्स होते हैं, केमिकल्स आपके नॉर्मल रहेंगे। अगर स्पाइसी फूड खाओगे तो आपके केमिकल्स ऊपर चले जाएंगे, ऊपर चले जाएंगे तब आपको गलत फीलिंग्स आएंगी, गलत फीलिंग्स आएंगी तो आपके जो एक्शंस हैं वो भी आपके गलत रहने वाले हैं, राइट। तो बॉडी के अंदर भी आपको हेल्दी चीज़ डालनी है और आपको ब्रेन के अंदर भी आपको हेल्दी चीज़ डालनी है, ठीक है। ये लोगों को नहीं पता होता कि यार एक ब्रेन की भी ना एक डाइट होती है, एक आपके ब्रेन की भी डाइट होती है। ब्रेन के अंदर आप जंक चीज़ें नहीं डाल सकते। अब जंक चीज़ें क्या होते हैं? स्टूपिड सॉन्ग्स होते हैं, जैसे मैंने आपको पहले बताया। अब हेल्दी चीज़ें क्या होती हैं? आपको बुक्स रीड करना है, आपको राइट करना है। जो भी आप चीज़ रीड करो ना उसको लिखो ज़रूर। अगर आप लिखोगे नहीं तो वो आपके ब्रेन के अंदर नहीं जाएगा, अगर ब्रेन के अंदर नहीं जाएगा तो आपके एक्शंस के अंदर नहीं आएगा, ठीक है। तो यही सारी कुछ चीज़ें थी जो आपको अपनी डे टू डे लाइफ के अंदर अप्लाई करनी है। क्योंकि देखो अगर तुम अपने फीलिंग्स को कंट्रोल नहीं रखोगे, अगर तुम अपने एक्शंस को कंट्रोल नहीं रखोगे, तब आपके साथ आप कुछ भी कंट्रोल के अंदर नहीं रहेगा आपके। और जब आप कुछ भी कंट्रोल के अंदर नहीं रहेगा तो फिर आप कैसे सक्सेसफुल हो जाओगे यार। एक सक्सेसफुल इंसान के अंदर और एक अनसक्सेसफुल इंसान के अंदर सिर्फ एक ही फ़र्क होता है। जो सक्सेसफुल इंसान होता है उसकी फीलिंग्स उसके कंट्रोल के अंदर होती हैं। वो जब चाहता है वो तब गुस्सा करेगा, वो जब चाहता है तब वो सैड फील करेगा। बाहर के एक्सटर्नल एनवायरनमेंट की वजह से उसके इंटरनल फीलिंग्स को इफेक्ट नहीं पड़ता है। और अगर ये वीडियो समझ में आई ना तो कमेंट्स के अंदर बताओ कि क्या समझ में आया और तुम क्या एक्शन प्लान लेने वाले हो, और नेक्स्ट वीडियो किस चीज़ के लिए चाहिए उसके लिए भी कमेंट्स के अंदर लिखो। और इस वीडियो को उन सबके साथ शेयर करो तुम जिनकी केयर करते हो, क्योंकि शेयरिंग is caring. सो आज की वीडियो में यहीं पर ख़त्म करते हैं। Stay Shikshit, stay healthy, stay humble. This is your boy Shikhar Chaudhary, founder and educator of the Educations and the Shikhshit Talks. Take care.